हमारे साथ हैं नेता प्रतिपक्ष Gulab Chand Kataria, उनसे बात करते हैं। कटारिया जी, राज्यसभा के तरफ के लिए आपकी तरफ से प्रत्याशी घोषित हो गया है, क्या तैयारियां हैं?
देखो, हमारी तैयारी है, जब हमें आवश्यकता होगी उतने लोगों से फार्म भर कर के पेश करेंगे, वो कल करेंगे। और उसके बाद जब दूसरा कैंडिडेट भी जब हमारा खड़ा होगा और हमारे पास तीस वोट हैं, हम ग्यारह वोट और लाने के लिए जब प्रयत्न करेंगे तो निश्चित रूप से कैंप तो करना ही होगा।
घनश्याम तिवाड़ी लंबे समय तक बीजेपी से जुड़े रहे, पार्टी से अलग भी चले गए, फिर वापस आए। अब इन सबको लेकर के पार्टी में किस तरह की विधायकों की प्रतिक्रिया आ रही है आप?
देखो, मैं सोचता हूं कि मेरे से भी पहले राजनीति में वो आए। मैं राजनीति में सित्तोत्तर में इमरजेंसी के बाद आया, वो मेरे से भी पहले राजनीति में काम करते थे। तो पार्टी में काम करने का तो उनका अनुभव बहुत लंबा है और विभिन्न पदों पर रहते हुए भी उन्होंने काम किया और मंत्रिमंडल में रहते हुए भी काम किया, विधायक के रूप में भी काम किया। बीच में उनका व्यक्तिगत कुछ नाराजगी कारण से उन्होंने पार्टी छोड़ी, एक नई पार्टी बनाने का प्रयोग किया, स्वयं खड़े हुए और जमानत जब्त हुई। उसके बाद उनको एहसास हुआ कि इस संगठन में अलग जाकर के कभी भी राजनीति करना संभव नहीं होता है। अगर राजनीति करने की इच्छा है तो फिर से पार्टी में ही जाना पड़ेगा। तो उन्होंने अपनी गलती को स्वीकार किया, पार्टी ने उनको स्वीकार किया और उसके बाद वो इस बार मैदान में आए तो पार्टी ने उनको ये अवसर दिया।
कांग्रेस के जो तीन प्रत्याशी हैं राज्यसभा के, वो तीनों ही बाहर के हैं राजस्थान से। क्या आप लोगों को लगता है इससे आपके दूसरे प्रत्याशी की जीतने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी?
देखो, मैं सोचता हूँ ये कांग्रेस की सोच का दुर्भाग्य है। जो कांग्रेस 25 एमपी आपके क्या कर रहे हैं, 25 एमपी आपके क्या रोज उठ के सवेरे भाषण ये ठोकते हैं, उन लोगों के दिमाग में आज ये शौक जरूर हुआ होगा जो ये भाषण विधानसभा में देते हैं कि यार हमको राज्यसभा में भेजने का जो अधिकार मिला, पहले मिला तो मनमोहन सिंह जी को भेज दिया, और मिला तो एक और बाहर का भेज दिया, और अब की बार तीन मिला तो तीनों बाहर के भेज रहे हैं। इसका मतलब राजस्थान की समस्याओं को राज्यसभा के द्वारा वहां पहुंचाने वाला व्यक्ति कौन है, इसके बारे में निश्चित रूप से जो भी थोड़ा बहुत राजनीति समझता है और एमएलए है और उसका अनुभव कुछ कहता है तो उसके मन में इस बात का दर्द होगा, ऐसा मैं सौ परसेंट सोचता हूं।
तो ये है नेता प्रतिपक्ष Gulab Chand Kataria, जो कह रहे हैं कि पार्टी घनश्याम तिवाड़ी का नामांकन भराएगी, विधायकों की बैठक भी जल्द होगी, लेकिन साथ ही वो कैंप करने की बात भी मान रहे हैं। उनका कहना है कि विधायकों को प्रशिक्षण देने के लिए और वरीयता पहली और दूसरी किस तरीके से देनी है, ये सब बताने के लिए कैंप करना जरूरी है। और कांग्रेस के जो तीन चेहरे बाहर से आए हैं उसका फायदा भी बीजेपी को मिलने की संभावना जता रहे हैं। कैमरा पर्सन संजय कुमरे के साथ शशि मोहन, जी मीडिया।